So today we gonna make मटर की कचौरी। ये बहुत ही यम्मी लगता है खाने में। आप देख सकते हैं कितना हरा भरा दिख रहा है। इसे आप घुगनी के साथ सर्व कर सकते हैं। घुगनी यानी करी, काले चने की, या किसी चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले एक कढ़ाई में तेल ऐड करेंगे। जब तेल गर्म हो जाए तो क्यूमिन सीड्स ऐड करें। क्यूमिन सीड्स जब क्रैकल हो जाए तो थोड़ा हींग ऐड करें, पिंच ऑफ़ हींग। Then chop किया हुआ अनियन अनियन को हम सॉटे कर लेंगे लगभग दो से तीन मिनट तक, जब तक ये ट्रांसपेरेंट ना हो जाए, बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। Then garlic and ginger grate किया हुआ ऐड करेंगे और ग्रीन चिल्ली का पेस्ट ऐड करेंगे। आप यहाँ पे ग्रीन चिल्ली भी चॉप किया हुआ ऐड कर सकते हैं। अनियन गोल्डन ब्राउन हो जाए तो मसाले में धनिया जीरा, हल्दी, ब्लैक पेपर, गरम मसाला और आमचूर पाउडर ऐड करेंगे। <clears throat> मसाले एक साथ ही ऐड करें, वन बाय वन ऐड करने से कुछ मसाला जल्दी पक जाता है, ज़्यादा पक जाएगा और कुछ मसाला थोड़ा कम पकेगा, तो एक साथ ही ऐड करके हम मिक्स कर लेंगे और इमीडिएट इसके मिक्स करने के बाद ग्रीन पीस ऐड करेंगे। ग्रीन पीस को मैंने दो मिनट तक बॉईल किया था। बॉईल करने के बाद रफली ग्राइंड कर लिया था। तो ग्रीन पीस में मॉइस्चर नहीं रहना चाहिए, इस तरीके से हम फ्राई करेंगे। इसमें साल्ट ऐड करें स्वाद अनुसार और अंतिम में धनिया पत्ता। इसे अच्छे से मिक्स कर लें। लगभग दो से तीन मिनट तक फ्राई करें और ये हो जाएगा। अब हम एक बोल में आटा लेंगे। आटे में अजवाइन ऐड करें, फिर गर्म घी, घी को ठंडा ऐड ना करें, गर्म करके ही ऐड करें। नमक स्वाद अनुसार और मिक्स कर लेंगे इसे। जब ये बढ़िया से मिक्स हो जाए तो पानी ऐड करके हम इसका सॉफ्ट डो तैयार कर लेंगे। इसे ढक कर रख दें लगभग 10 से 15 मिनट तक। 15 मिनट के बाद एक छोटी सी डो लें, हल्का सा परथन लगाएँगे हम ताकि चिपचिपा ना हो जब हम स्टफिंग फील करें इसमें। तो इस तरीके से हम ऐसे हाथों की मदद से करके इसके बीच में सेंटर में स्टफिंग फील करेंगे। इसे प्रेस करके अच्छे से फिल करेंगे। प्रेस करके इस तरीके से हम ऊपर से इसे क्लोज़ कर देंगे और सेम इसी तरीके से सारे कचौड़ी को बना लेंगे। एक परफेक्ट गोल शेप देंगे और ये हमारा सारा कचौड़ी रेडी है फ्राई होने के लिए। अब मीडियम फ्लेम पे हम सारे कचौड़ी को फ्राई कर लेंगे। फ्लेम हाई ना रखें, इससे क्या होगा कि बाहर का जो परत है वो पक जाएगा बट वो अंदर से कच्चा ही रह जाएगा। तो दो तीन मिनट के लिए हम फ्लेम को लो भी कर देंगे ताकि बढ़िया से पके और थोड़ा क्रिस्पीनेस आए। अब हो चुका है रेडी। सारा एक्सेस ऑयल को इस तरीके से हटा लें और प्लेट में निकाल लें। ये देखिए कितना बढ़िया दिख रहा है, ये खाने में भी बहुत बढ़िया लगता है। इसे सर्व करें आप किसी भी सब्जी के साथ, आलू की भी सब्जी के साथ सर्व कर सकते हैं।